कोरोना तरास्दी की इस घड़ी में पूरे देश में लॉकडाउन होनी की वज़त से जहां सारे काम काज ठप पड़े हैं, वहीं दैनिक मजदूरी करने वाले मजदूरों के सामने खाने पीने की समस्या भी खड़ी हो गई है। ऐसे में विभिन सहरों से मजदूर पलायन कर रहे हैं, मगर आवा गमन की कोई सुविधान नहीं होने के कारण लोग पैदल ही अपने अपने घरों का रूख कर रहे हैं। से जाम किया गया। मजदूरों ने बताया कि वे तीन दिनों से पैदल चलते हुए यहां तक पहुंचे हैं। इधर खाना खाने के बाद कुछ दिर आराम कर सभी फिर से अपने घरों के लिए पैदल निकल पड़े। अब वहाँ खाने के थोड़ा विवस्ता मतलब कमी पड़ गया तो इस दिया मैं सोचा कि अब यहां रहके हम क्या करें। है इससे बढ़ेया तो अमजामे चले जाएंगे तो अब भी रहेगा होटा हो कोई बुरस्त होगा तो खाएंगे वहां को कि इधिन इस मतलब रात दूख दीन चलते हैं कहीं पर शूर लेते हैं कहीं फिर फिर चलते रहतें। गोड में च्छाला भी हैं।